साथियों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। तो जैसा कि हम आपको पता है कि बहुत लेक्चर्स मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं और जैसा कि मैंने अब dbtjrf और रिमेनिंग एग्जाम्स के लिए जो हमारे अपकमिंग एग्जाम होने वाले हैं उसके रिगार्डिंग हमने चैप्टर को स्टार्ट किए थे। तो जहां पर हमने dbtjrf को टारगेट करते हुए हमने कुछ न्यूमेरिकल्स को सीखा था, ठीक है। आशा है कि ये वीडियो आपने जरूर देखा होगा। अगर आप इस चैनल पर नए जुड़े हैं तो जाके आप इस वीडियो को देखिएगा, जहाँ पे हम अब JRF 2023 या कह सकते हैं कि जो भी आपके नेक्स्ट एग्जाम्स होने वाले हैं उनके रिगार्डिंग हम तैयारी कर रहे हैं, राइट। तो हमने न्यूमेरिकल्स पार्ट को देखा था। इसके अलावा हमने फ्लूइडिटी चैप्टर को स्टार्ट किया है जिसमें हम लिपिड्स को पढ़ रहे हैं डिटेल्स में, ठीक है। तो इसमें हमने दो लेक्चर्स कवर कर लिए थे। पहले में हमने जनरल इंट्रोडक्शन कवर किया था कि लिपिड की बाईलेयर वगैरह क्यों बनने की आवश्यकता हुई, इस पार्ट को मैंने बता दिया था, राइट। प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में हमने बेसिकली वहाँ पे जिक्र किया था, ठीक है। तो इस पार्ट को मैंने कवर कर दिया है। और रिमेनिंग जो हमने सेकंड लेक्चर में जो मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर था वो आपका पॉइंट था फ्लूइडिटी को मैंने एक्सप्लेन कर दिया था। यहाँ से आपके एग्जाम में ये आपका समझ लीजिए कि मैं डबल स्टार लगा देता हूँ या जितना स्टार आपके पास हो आप लगा लीजिए, ये कहीं ना कहीं आपको अवश्य मिलेगा। और यहाँ से क्वेश्चंस बहुत बनते हैं, तो इसको भी हमने काफ़ी अच्छे से आपको बता दिया है। जो आने वाले एग्जाम में आपको एग्जाम में क्वेश्चंस देखने को जरूर मिलेंगे। और यहाँ से कोई भी एग्जाम हो, चाहे वो csir हो, डीबीटी हो, ठीक है, इवन आईसीएमआर भी यहाँ से क्वेश्चन उठाते हैं। तो इस पार्ट को आपकी जिम्मेदारी है कि इसको अच्छे से पढ़िएगा। अब हम यहाँ पर लिपिड्स के संदर्भ में अब हम यहाँ पे कुछ और चीज़ों को जिक्र करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बहुत ही शॉर्ट में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट को कवर करेंगे। तो the asymmetry of the lipid bilayer जो होती है वो फंक्शनली इंपॉर्टेंट होती है। तो कहने का मतलब है कि यहाँ पे जो टर्मिनोलॉजी है एसिमेट्री, इसका मतलब क्या है कि जैसे आपने कभी जूलॉजी अगर आपने जब पढ़ी होगी, जंतु विज्ञान जब आप पढ़ते हैं तो वहाँ पे जब आप क्लासिफिकेशन करते हैं तो आपने सिमेट्री के आधार पे आपने चीज़ों को डिवाइड किया होगा, ठीक है। क्लासिफिकेशन जब करते हैं तो सिमेट्री में क्या होता है कि अगर आप किसी चीज़ को मतलब वो सिमेट्रिक है, मतलब अगर वो सही से डिवाइड हो जा रही है, ठीक है, या आपने पढ़ा होगा कि कोई एसिमेट्रिक एनिमल्स हैं, ठीक है। तो एसिमेट्रिक क्या होता है कि मान लीजिए कि ये गोल सा एनिमल है, आप किसी भी प्लेन से इसको काटिए लेकिन ये इक्वल नहीं होगा, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, एसिमेट्रिकल बोलते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये होता है कि उसी तरीके से यहाँ पे अनइक्वल जिसको आप बोल सकते हैं, इक्वल नहीं है, ये जो है ये अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होता है, लेकिन है तो अनइक्वल, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। क्यों इंपॉर्टेंट होता है तो उसको भी हम समझ लेते हैं। फंक्शनली जो होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो उसी चीज़ को यहाँ पे बताया गया है। तो सबसे पहले आपको ये याद रखना है the lipid composition of the two monolayer, जो कि हमने आपको बताया था कि ये यहाँ पे क्लासिफिकेशन चलता है, टर्मिनोलॉजी चलती है, जहाँ पे लीफलेट बोलेंगे, मोनोलेयर बोलेंगे, लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जो आपकी मोनोलेयर होती है लिपिड की बाइलेयर में, in many membrane are strikingly different होती हैं।
यहाँ पर इन्होंने आरबीसी की बात की है जिसको हम एरिथ्रोसाइट बोलते हैं, और जैसे ही एरिथ्रोसाइट का नाम आएगा तो जितनी भी आरबीसी की प्रॉपर्टी होनी चाहिए वो आपके जहन में आ जानी चाहिए, ठीक है। जैसे कि आरबीसी जो होती है इसका लाइफ स्पैन 120 डेज होता है। ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आप इसको याद रखिए। इसके अलावा आरबीसी के बारे में आप क्या-क्या जानते हैं, आयरन उसके सेंटर में होता है, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट करता है, ये सारी चीज़ें जो बेसिक चीज़ें हैं वो तुरंत आपको रिकॉल आ जानी चाहिए, राइट। तो यहाँ पे एरिथ्रोसाइट का एग्जाम्पल लिया है जो कि आरबीसी की मेम्ब्रेन के बारे में बता रहे हैं। For example almost all of the phospholipid molecule that have choline, यहाँ पे जैसे मैंने बताया था कि फॉस्फेटिडिल कोलिन जरूर पाया जाता है, तो इनके हेड ग्रुप पर कोलिन मॉलिक्यूल होता है जो कि आप देख सकते हैं फॉस्फेटिडिल कोलिन होता है और स्फिंगोमाइलिन होता है, जो इसके कहाँ पर है, आउटर मोनोलेयर पर होते हैं। और जो आपके whereas almost all that container terminal primarily a primary amino group phosphatidyl ethanolamine और फॉस्फेटिडिल सीरीन जो होता है ये इनके इनर लेयर पे होता है। तो ये चार आपके मतलब लिपिड के मॉलिक्यूल हैं जिसमें आपको याद रखना पड़ेगा कि आउटर लेयर पे अगर आपसे पूछा जाएगा तो आपके आउटर लेयर पे फॉस्फेटिडिल कोलिन है और स्फिंगोमाइलिन है, ठीक है। और इनर लेयर में आपका कौन होता है, इथेनोलामाइन होता है और फॉस्फेटिडिल सीरीन होता है, जिसमें से हमने जब आपका पहला लेक्चर स्टार्ट किया था तो मैंने आपको बताया था कि फॉस्फेटिडिल सीरीन याद रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि अभी एपोप्टोसिस में जब आप पढ़ेंगे तो वहां पे इसका लिंक आता है, राइट। इसके बाद आपको ये ध्यान रखना है because the negatively charge phosphatidyl serine, phosphatidyl serine जो होता है ये इसमें निगेटिव चार्ज होता है। अगर आपको याद करने में दिक्कत है तो इसके नाम में सीरीन लगा हुआ है, सीरीन जो है वो आपका अमाइनो एसिड होता है, ठीक है। OH कंटेनिंग अमाइनो एसिड है तो OH पे कौन सा चार्ज होता है, निगेटिव होता है, तो यानी कि फॉस्फेटिडिल सीरीन पे कैसा चार्ज होगा, निगेटिव चार्ज होगा। तो इस बात को हमने यहाँ से समझ लिया। Because the negatively charged phosphatidyl serine is located in the inner monolayer, there is a significant difference in the charge between the two half of the bilayer. ठीक है, तो ये जो होते हैं ये अपने में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्ले करते हैं जिसका रोल इन्होंने बताया है। तो यहाँ पे जो पहला इंट्रोडक्शन का पार्ट था, यहाँ पे इन्होंने क्या किया, इन्होंने आरबीसी का एग्जाम्पल लिया, आरबीसी के बारे में हम समझ गए। इसके दो आउटर मेम्ब्रेन होगी, इनर मेम्ब्रेन होगी। इनर में हमेशा फॉस्फेटिडिल सीरीन होगा जिसमें निगेटिव चार्ज होगा और फॉस्फेटिडिल इथेनोलामाइन होगा। ये दो हमें याद रखना है। पॉजिटिवली चार्ज बाहर होता है, जैसे कोलिन जो होता है वो पॉजिटिवली चार्ज होता है। मैंने आपको बोला था कि अगर आपका स्ट्रक्चर भी अगर आप इसको याद कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, इसके स्ट्रक्चर को याद कर लीजिएगा। और स्फिंगोमाइलिन जो होता है वो आरबीसी की सरफेस पे होता है, राइट। तो ये इतनी इन्फॉर्मेशन थी जो हमने यहाँ पर देखा। इसके बाद ये यहाँ पे फिगर बना हुआ है जो आपसे पूछा जा सकता है, asymmetrical distribution of the phospholipid and glycolipid in the lipid की bilayer of the human RBC. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं the colour use for the phospholipid head group are दो, मतलब जो पहले फिगर में बताए गए थे जितने भी टाइप के आपके ये फॉस्फोलिपिड है, फॉस्फेटिडिल कोलिन है या जो भी चीजें हैं वो हैं। और बीच बीच में जो आपको ये ब्लू कलर का दिख रहा है जो कि यहाँ पे हेक्सागोनल के फॉर्म में ग्लाइकोलिपिड्स दिखाए गए हैं जो उनके पोलर हेड ग्रुप पर होते हैं। तो अभी आपको दुनियादारी नहीं जाननी है, बस आपको इतना जानना है कि आरबीसी की सरफेस पे कुछ ग्लाइकोलिपिड्स के मॉलिक्यूल होते हैं जो आप बाद में जाके आरबीसी की सरफेस पे जो एंटीजन वाली स्टोरी पढ़ते हैं वो इन्हीं सबसे रिलेशन है, ठीक है। बट अभी हम उस लहजे पर नहीं जा रहे हैं, अभी हम केवल सिंपल सा हमने ये समझा, हमने ये स्ट्रक्चर को देखा, हमने लिपिड की बाइलेयर को समझ लिया है, क्यों बना था इस बात को समझ लिया। अगर जरा सा भी कंफ्यूजन है जाके पहले लेक्चर को जरूर देख लीजिएगा, राइट। इसके बाद हमने ये भी देखा कि यहाँ पे अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है। भाई देखा जाए तो जितने लाल इधर है उतने लाल इधर भी होने चाहिए, लेकिन आपको नहीं दिख रहा है ना। मान लीजिए कि अगर आप गिन भी लो 1 2 3 4 5 6, अगर ये रेड को मैं काउंट करने लगूं तो यहाँ पर तो रेड केवल एक है, तो सिमेट्री तो नहीं हुई ना, एसिमेट्री ही तो हुई, तो इसीलिए इसको एसिमेट्री बोला जाता है। तो सबसे पहले तो आपको ये समझना है कि ये एसिमेट्री टर्मिनोलॉजी का मतलब क्या है, राइट। तो ये बातें हो गई। ग्लाइकोलिपिड भी इनके सरफेस पे पाई जाती है और इंपॉर्टेंट चीज है निगेटिव चार्ज जो होता है वो अंदर होता है, किसकी वजह से होता है? तो निगेटिव हमको जब भी याद किया जाएगा, हमसे पूछा जाएगा तो हम यही सोचेंगे भाई निगेटिव तो किसमें होता है, ओएच में निगेटिव होता है। अब ओएच के लिए ढूंढ लो कौन से अमाइनो एसिड में ओएच होता है, तो सीरीन जो होता है वो आपका अल्कोहल कंटेनिंग अमाइनो एसिड है। जब अल्कोहल का मतलब ओएच, ओएच का मतलब निगेटिव, और आगे लगा दीजिए फॉस्फेटिडिल सीरीन हो गया, ठीक है। तो ये जो होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन का जो ये आपका लिपिड का मॉलिक्यूल होता है, ये निगेटिव चार्ज प्रोवाइड करता है। एसिमेट्रिकल चीजों को हमने देख लिया। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे लिखा गया है, कोलेस्ट्रॉल जो कि शो नहीं किया गया है, is distributed रफली equally in the both monolayer. तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो ब्रूस अल्बर्ट में दिया हुआ है। हो सकता है एग्जाम में आपसे पूछा जाए कि कौन सा ऐसा मॉलिक्यूल है, कौन सा ऐसा सब्सटेंस है जो लिपिड की बाइलेयर में लगभग इक्वल प्रोपोर्शन में पाया जाता है, तो उसका जो करेक्ट आंसर बनेगा वो आपका कोलेस्ट्रॉल बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो चीजें याद रखनी है मैं हाईलाइट कर देता हूँ। कोलेस्ट्रॉल याद रखना है, ठीक है। हमने निगेटिव चार्ज को पढ़ लिया, हमेशा कहाँ होगा, अंदर की तरफ होगा, ठीक है। बाकी अगर याद करने भी दिक्कत है तो आप ऐसे भी याद कर सकते हैं कि आप निगेटिविटी जो आपके अंदर भी होती है तो आपके अंदर होती है निगेटिविटी, ठीक है। किसी ने आपको समझा दिया तो आप उसके ग्रसित हो जाते हैं, अपने मन में बैठा लेते हैं कि मेरे से ये चीज़ें नहीं होगा। तो जो आपके निगेटिव थॉट्स हैं वो कहाँ हैं, वो आपके अंदर हैं, आपके भीतर हैं, ठीक है। तो निगेटिव चार्ज कहाँ होगा, अंदर की तरफ होगा। अंदर की तरफ में कहाँ का मतलब साइटोसॉल। अगर ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लिया तो भी हम आंसर कर लेंगे। इसके बाद ग्लाइकोलिपिड के मॉलिक्यूल कहाँ होंगे, एक्स्ट्रा सेलुलर पे होंगे। लिपिड्स की जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एसिमेट्रिकल होते हैं, और कोई पूछेगा कि भैया तो गलत बात हो गई ना कि एसिमेट्रिकल है, लेकिन हम क्या कहेंगे, नहीं भैया ये बहुत अच्छी बात है, लिपिड के केस में, बाइलेयर के केस में ये बहुत अच्छी बात है, ये बहुत तरीके में ये हेल्प करते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो आपको समझना है, उसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज हमने समझी, कोलेस्ट्रॉल जो होता है वो क्या होता है, इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। तो यहाँ से आपका नेक्स्ट टाइम क्वेश्चन बन सकता है। इसके बाद ये जो पैराग्राफ है, अगर आप मेरे पुराने स्टूडेंट्स हैं, अगर आपने मेरे सेल सिग्नलिंग के लेक्चर्स को देखा होगा तो ये चीज़ें आपको बहुत ही आसान लगेंगी, अन्यथा थोड़ा सा आपको मुझे समझाना पड़ेगा, अन्यथा आप मेरे इस प्रीवियस लेक्चर को जाके जरूर देख लीजिएगा। अब यहाँ पे इस चीज़ों को जस्टिफाई किया गया है इस पूरे चीज़ों में कि लिपिड की एसिमेट्री कैसे इंपॉर्टेंट है। तो जब आप लिपिड की एसिमेट्री कहाँ कहाँ इंपॉर्टेंट होता है, तो ये बेसिकली आपके जो सिग्नल्स ट्रांसडक्शन पाथवे में इनका रोल होता है।
ठीक है, ये कन्वर्ट करते हैं एक्स्ट्रा सेलुलर सिग्नल को इंट्रा सेलुलर वन में। ठीक है, मैनी साइटोसोलिक प्रोटीन जो होते हैं वो बाइंड करते हैं स्पेसिफिक लिपिड के मॉलिक्यूल पे। ये मैंने आपको बहुत ही अच्छे से मैंने वहाँ पे आपको एक्सप्लेन किया था विथ फिगर के साथ। तो मैं इतनी अपेक्षा करता हूँ कि ये चीज़ें आप वहाँ से जाके कवर करेंगे, नहीं समझ में आएगा तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताएंगे। ठीक है, अब जैसे वहाँ पे मैंने आपको प्रोटीन काइनेज पढ़ाया था, यहाँ पे उन्होंने प्रोटीन काइनेज सी का नाम लिया था, वहाँ हमने ए भी पढ़ा था, बी भी पढ़ा था, सी भी पढ़ा था। अब आपको ये रिकॉल आ जाना चाहिए कि वहाँ पे सर ने क्या बताया था। तो प्रोटीन काइनेज सी क्या करता है, जो कि एक्टिवेट करेगा वेरियस एक्स्ट्रासेलुलर सिग्नल, जब आके बाइंड करेगा तो साइटोसोलिक फेस पे वो क्या होंगे, एक्टिव होंगे। ठीक है, जहाँ पर क्या होता है, अब जो साइटोसोलिक फेस होगा तो ऑब्वियस सी बात है अंदर क्या होगा, निगेटिव चार्ज होगा, जहाँ पे फॉस्फेटिडिल सीरीन कंसंट्रेटेड होते हैं and require this negatively charge phospholipid for its activity. तो कहने का मतलब है कि जो आप ये इंट्रासेलुलर में आप देख रहे थे ना, तो चूंकि जब कोई सिग्नल आया, मान लीजिए कि लिपिड की बाइलेयर है, अब मैं आपको समझा देता हूँ, मान लीजिए कि यहाँ पे आके कोई सिग्नल मॉलिक्यूल आके यहाँ पे बाइंड किया, ठीक है, तो ये इसको जो एक्टिव होना था इसके लिए यहाँ पे निगेटिव चार्ज का ज्यादा मात्रा में होना आवश्यक था, इसीलिए लिपिड में एसिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन था। वही चीज को यहाँ पे बताया जा रहा है कि जब प्रोटीन काइनेज सी ने एक्टिव किया तो क्या हुआ कि साइटोसोलिक प्रोटीन को एक्टिवेट करने के लिए मॉलिक्यूल्स ने क्या किया, जहां पे फॉस्फेटिडिल सीरीन के मॉलिक्यूल कंसंट्रेटेड होते हैं और रिक्वायर करते हैं उसको फॉस्फोलिपिड ताकि वो अपनी एक्टिविटी कर सके। ठीक है, दूसरे केसेस के बारे में उदाहरण देके आपको बताया गया है कि स्पेसिफिक लिपिड के हेड ग्रुप जो होते हैं वो पहले मॉडिफाई कर दिए जाते हैं। ऑब्वियस सी बात है, अगर मान लीजिए कि किसी और चीज़ में उनको मॉडिफाई करना है तो उनको मॉडिफाई करके प्रोटीन बाइंडिंग साइट मतलब क्या बन जाएगा, मतलब मान लीजिए कि ये, मान लीजिए कि ये कोई ए मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर था, इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करके मान लीजिए जेड बना दिया गया। ठीक है, ये मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ, अब इस पर कोई दूसरा प्रोटीन आके आराम से बाइंड कर जाएगा। ठीक है, तो ये इस तरीके का भी रोल प्ले करते हैं। ठीक है, जैसे एग्जांपल यहाँ पे फॉस्फेटिडिल आइनोसाइटॉल, ये हमने बहुत पढ़ाया था आपको, पी आई पी थ्री याद आया जब ये ब्रेक होता था P I P two plus I P three. ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता था, ये कैल्शियम के चैनल को ओपन करता था और पी आई पी टू जो होता था वो प्रोटीन काइनेज को एक्टिवेट करता था, राइट। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सिग्नल पाथवे है और ये क्वेश्चन तो आपको मिलना ही मिलना है एग्जाम में। I P three जो होता है वो कैल्शियम गेटेड चैनल को ओपन करता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका पीआई जो होता है वो one of the minor phospholipid होता है, कंसंट्रेटेड होता है, आपके साइटोसोलिक लेयर में पाया जाएगा। लिपिड काइनेज जो होते हैं वो इस पे फॉस्फेट ग्रुप को ऐड करते हैं। ये मैंने आपको पूरा पाथवे समझाया था कि एक एक फॉस्फेट ग्रुप जो होते हैं वो ऐड होते जाते हैं। और ये जो यहाँ पे रिंग होती है आइनोसाइटॉल की रिंग होती है, जिससे बाइंडिंग साइट बन जाते हैं कि डिफरेंट प्रोटीन जो होते हैं वो आके बाइंड कर सकें। Important example of such a lipid kinase जो होता है वो आपका पी आई थ्री काइनेज होता है, जो कि इस तरीके से एक्टिव होता है और ये बहुत ही अच्छे से मैंने ये आपको पढ़ाया हुआ है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको पता चल गई। कुल मिला के हमने यहाँ पे क्या-क्या सीखा इसको भी समझ लीजिए यहाँ पे कि सबसे पहली बात थी कि वो निगेटिव चार्ज जो यहाँ पे फैला हुआ है वो किसी भी सिग्नल ट्रांसडक्शन पाथवे को एक्टिवेट करने में अहम रोल प्ले कर रहा है।
दूसरी चीज़ें जो हमने इस पैराग्रा-, इस पैराग्राफ में हमने ये समझा और इस पैराग्राफ में हमने ये समझा कि जो भी आपके फॉस्फेट के मॉलिक्यूल होते हैं उनका जो मॉडिफिकेशन हो रहा है जिससे वो प्रोटीन बाइंडिंग साइट्स बन सके, वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। ठीक है, तो ये लिपिड की एसिमेट्री जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसी तरीके से एक और उदाहरण देके आपको समझाया गया है। ठीक है, तो जैसे आपके बहुत सारे फॉस्फोलाइपेज होते हैं, जैसे कि आपके फॉस्फोलिपिड जो कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर पाए जाते हैं, एक्स्ट्रा सेलुलर सिग्नल को इंट्रासेलुलर में कन्वर्ट करते हैं। प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे आपके फॉस्फोलाइपेज होते हैं जो कि activated by extra cellular signals जो होते हैं जो उसको एक्टिवेट करते हैं टू क्लीव स्पेसिफिक फॉस्फोलिपिड के मॉलिक्यूल को क्लीव करेंगे। ऑब्वियस सी बात है कि जब लाइपेज एंजाइम है तो लिपिड को ही तो क्लीव करेगा। लिपिड कौन है? आपका फॉस्फोलिपिड मॉलिक्यूल है। अब इसी में आपको फॉस्फोलाइपेज सी का एग्जाम्पल बताया गया है जो कि क्लीव करता है, किसको करता है? Inositol phospholipid in the cytosolic monolayer of the plasma membrane to generate the two fragment, one of which remain in the membrane and help activate protein kinase, और अदर जो होता है वो साइटोसॉल में रिलीज हो जाता है और कैल्शियम के चैनल को ओपन करता है। और ये मैंने आपको सेल सिग्नलिंग में पढ़ाई है और जितने भी आप क्वेश्चंस पेपर को सॉल्व करेंगे ये आपको मिल जाएगा। तो फॉस्फोलाइपेज सी जो होते हैं ये आपका, अ, कार्य करता है। ठीक है, तो उस चीज़ों को याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट सिग्नलिंग पाथवे है जहाँ से ये सारी चीज़ें आपकी एक्टिव होती हैं। ठीक है, तो ये आपके दो तरीके के मॉलिक्यूल यहाँ पे जनरेट होंगे, राइट। तो इस तरीके से आपको याद रखना होगा कि किस तरीके से ये काम करते हैं। ठीक है, जिसमें से आपको ये सारी चीज़ें जो होगी कैल्शियम वाली स्टोरी आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है, इसके अलावा ये भी आपका बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिल जाएगा। Animal exploit the phospholipid asymmetry of the plasma membrane to distinguish between live and dead cell. ठीक है, इनके बीच में भी ये डिस्क्रिमिनेट करते हैं। कैसे करते हैं? तो जब आपकी एनिमल की सेल जो होती है एपोप्टोसिस के लिए जाती है, programme of the cell death इसको बोलते हैं। तो ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आने वाले समय में मैं आपको ये कवर कर दूंगा। एक दो चीजें होती हैं, एक आपकी नेक्रोसिस होती है जिसको आप कह सकते हैं सेल डेथ कह सकते हैं, टिश्यू डेथ कह सकते हैं। ठीक है, फिर आपका आता है एक एपोप्टोसिस होता है। ठीक है, इन चीज़ों को हम डिटेल में कवर करेंगे। मतलब जब मान लीजिए एपोप्टोसिस क्या होता है कि जब सेल्स को सिग्नल मिला कि यार ये सेल गंदा हो गया है, बेकार हो गया है, अब हमको अपनी सुरक्षा के लिए इस पर्टिकुलर एक इंसान को मार देना चाहिए, तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? एपोप्टोसिस बोलते हैं, जिसको प्रोग्राम सेल डेथ बोलते हैं। ठीक है, इसमें क्या होता है कि जो आपका फॉस्फेटिडिल सीरीन होता है, जैसे कि हमने क्या पढ़ा, OH पढ़ा, याद आ गया, OH पे निगेटिव है, निगेटिव कहाँ है? हमारे भीतर है, यानी कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के कहाँ पर है? अंदर है। ठीक है, अब इतना तो समझ में आ गया, इनर लीफलेट पे है, अब तो भैया नहीं भूलोगे। ठीक है, इतना मैंने आपको बता दिया। फॉस्फेटिडिल सीरीन जो होता है वो नॉर्मली साइटोसॉल में होता है या इनर मोनोलेयर में होता है। ठीक है, लेकिन जब ये एपोप्टोसिस की कंडीशन आएगी तो ये क्या करता है, ट्रांसलोकेट हो जाता है, एक्स्ट्रा सेलुलर की तरफ जाने लगता है। The phosphatidyl serine expose on the cell surface signal करता है नेबरिंग सेल्स, जैसे आपके मैक्रोफाज। ये आपका तुरंत याद आना चाहिए क्या है, ये आपका फैगोसिटिक सेल्स था आपका।
ठीक है, एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स था, इम्यूनोलॉजी में हमने पढ़ा था और ऐसे ही पढ़ाई करनी है, ऐसा नहीं है कि मैक्रोफाज का नाम आया तो गोल हो गए, ठीक है। हर चीज़ें एक दूसरे से कनेक्टेड हैं और इसी वजह से हमने आपको कुछ चीज़ें सबसे पहले हमने लिपिड की बाइलेयर अगर आप उस टाइम पर स्टार्ट करते शायद आपको ना समझ में आते, लेकिन अगर आप मेरे वीडियोस को जाके देखेंगे, अगर सारे बच्चों ने इम्यूनोलॉजी पढ़ ली, सेल सिग्नलिंग मेरे वीडियोस देखे होंगे तो ये आपको बहुत ही हलवा लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि फॉस्फेटिडिल सेरीन जो था वो आपके भीतर था, लेकिन जब ये बाहर की तरफ आ गया तो क्या आ गया, जो आपके नेबरिंग सेल्स होते हैं वो मैक्रोफाज सिक्रीट करते हैं, जो फैगोसाइटोसिस करेंगे डेड सेल्स की और डाइजेस्ट कर लेंगे। The translocation of the phosphatidyl serine in apoptotic cell is thought occur by the two mechanism. अब ये जो होती है ये दो मैकेनिज्म के द्वारा होती है, जो कि यहाँ पे बताया गया है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। The phospholipid translocator होते हैं जो नॉर्मली ट्रांसपोर्ट करते हैं this lipid from the outer monolayer to the inner monolayer is a inactivated. तो कहने का मतलब है कि इसमें दो हाइपोथेसिस है, क्योंकि इसकी कंसंट्रेशन इनर लेयर में ज़्यादा होनी चाहिए थी, तो हर चीज़ की कंसंट्रेशन को मेंटेन करने के लिए ट्रांसलोकेटर लगे होते हैं, ये भी हम आगे पढ़ लेंगे। तो इसमें ऐसा ट्रांसलोकेटर मान लीजिए कि ये आपका लिपिड का बाइलेयर था, इसको निगेटिव अंदर होना था, ठीक है, यही तो स्टोरी थी। अगर किसी भी तरीके से सेल में ऐसे सिस्टम होते हैं, मान लीजिए कि ट्रांसलोकेशन से करके ये लिपिड का निगेटिव मॉलिक्यूल इधर आ गया, लेकिन सेल में आपके ऐसे सिस्टम मौजूद हैं जो इसको वापस से अंदर की तरफ ले आएंगे। तो यानी कि जो ये वाला जो अंदर लेने आने वाला ट्रांसलोकेटर था वो क्या हो गया है, निष्क्रिय हो गया है, ठीक है, बात को समझ रहे हैं। तो यानी कि अगर ये निष्क्रिय हो गया तो अगर ये लीक करके उधर की तरफ जा रहा है तो ऐसा ट्रांसलोकेटर आपका कार्य ही नहीं कर रहा है कि जो उसको अंदर की तरफ ले आए। तो यानी कि इस स्टेप में प्रॉब्लम हो गई है, वो बात यहाँ पे बताई गई है। इसके अलावा दूसरा होता है एक आपका स्क्रैम्बलेज होता है, ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, csirnet का एक साल का पेपर है जो हम भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो हम उसको देखेंगे, जहाँ पे आपके तीन, तीन बहुत तीन चार एंजाइम बहुत काम के एंजाइम होते हैं इस केस में, फ्लिपेज, फ्लोपेज, ठीक है, यहाँ आपको बहुत अच्छे से रटा देंगे, और एक होता है आपका स्क्रैम्बलेज, ठीक है। तो ये सारे तरीके से अपना कार्य करते हैं, इसको हम कवर करेंगे। तो स्क्रैम्बलेज जो होता है ये कार्य करता है जो कि ट्रांसफर करता है नॉन स्पेसिफिकली, ये वर्ड याद रखिएगा, नॉन स्पेसिफिक ट्रांसफर करता है, बोथ डायरेक्शन में करता है, between the two monolayer is activated. तो स्क्रैम्बलेज की एक्टिविटी बढ़ जाती है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि एपोप्टोसिस हुआ, फॉस्फेटिडिल सीरीन निगेटिव से बाहर आ गया, तो कौन से एंजाइम की एक्टिविटी बढ़ गई, फ्लिपेज दे दिया, फ्लोपेज दे दिया, स्क्रैम्बलेज दे दिया, तो आपको क्या आंसर करना है, तो हम क्या आंसर करेंगे, हम स्क्रैम्बलेज को आंसर करेंगे, ठीक है। इसके अलावा ये कैसे करता है, ये नॉन स्पेसिफिकली करता है, मतलब, मतलब इधर से उधर ट्रांसफर करता जाएगा। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज इसके बारे में जो आपको टेक्निकल वर्ड दूसरी बुक्स में देखने को मिलेगी वो होता है डाउन दियर कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, ठीक है, डाउन दियर कंसंट्रेशन ग्रेडियंट ये करता है, मतलब इधर कंसंट्रेशन अगर कम होगी और इधर कंसंट्रेशन ज्यादा होगा तो स्क्रैम्बलेज हमेशा क्या करेगा, मतलब ज़्यादा से कम की तरफ लेकर जाएगा। अब ये मान लीजिए कि किसी कंडीशन में मान लीजिए कि अगर इस समय पलड़ा इधर भारी है तो इधर जाएगा, इधर भारी है तो इधर जाएगा। तो लेकिन इस केस में क्या होता है कि ये उस वाली एक्टिविटी ज़्यादा हो जाती है और स्क्रैम्बलेज की एक्टिविटी बढ़ जाती है। ठीक है, तो ये बहुत ही शॉर्ट लेक्चर था और समझ लीजिए कि किस्मत अच्छी रहेगी तो आपको बहुत क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो लिपिड की बाइलेयर को हम लोगों ने शुरू कर दिया है, तो हमने क्या-क्या चीज़ें पढ़ ली है जो हमारे नए बच्चे हैं वो समझ लें। हमने बाइलेयर्स को पढ़ लिया है, क्यों बाइलेयर का फॉर्मेशन हुआ वो देख लिया, मेम्ब्रेन्स के बारे में देख लिया, कौन-कौन से मेम्ब्रेन के मॉलिक्यूल होते हैं, उसकी फ्लूडिटी को हमने बहुत अच्छे से समझ लिया है और आज हमने एसिमेट्री को कवर कर लिया है। ठीक है, तो यहाँ से डेफिनेटली आपको क्वेश्चन मिलेंगे। और एसिमेट्री के लिहाज में आज हमने क्या-क्या सीखा, तो हमने आरबीसी का एग्जाम्पल लेके सीखा, दो मॉलिक्यूल बाहर हैं, दो मॉलिक्यूल अंदर हैं। अंदर वाले में आपका ओ एच माइनस वाला हमने बता दिया, निगेटिविटी हमारे अंदर है, फॉस्फेटिडिल सीरीन हो गया और इथेनोलामाइन, ये दो नाम आपको याद रखना होगा। कोलिन और स्फिंगोमाइलिन आपका ऊपर होता है। ठीक है, बस इतनी बातें आपको याद रखनी है। इसके अलावा हमने स्ट्रक्चर में देखा ग्लाइकोलिपिड भी आपके आउटर सरफेस पे होता है, आरबीसी के स्ट्रक्चर में जो बताया गया है। अभी हम दुनियादारी नहीं जानते हैं, अभी हम केवल इतना जानते हैं कि ग्लाइकोलिपिड आरबीसी की सरफेस पे पाया जाता है, राइट। इसके बाद हमने कोलेस्ट्रॉल के बारे में समझ लिया कि अगर हमसे पूछा जाएगा कि कौन सा ऐसा मॉलिक्यूल है जो इक्वल प्रोपोर्शन में पाया जाता है तो आपका कोलेस्ट्रॉल होता है। एसिमेट्रिक क्या होता है, इसके पूरे डिफिनेशन को हमने बहुत अच्छे से समझ लिया, रट लिया है, सर ने रटा दिया। अंदर की तरफ निगेटिव है, उसको हम साइटोसॉल भी बोल सकते हैं, बाहर वाली लेयर को हम एक्स्ट्रा सेलुलर बोलते हैं, इसी चीज को मोनो लेयर भी बोला जाता है, ठीक है, लीफलेट भी बोला जाता है। ऐसा नहीं है कि इतना चीज दिखा तो छोड़ के चले आएंगे। इसी तरीके से लिपिड की एसिमेट्रिक किस-किस चीज़ों में इंपॉर्टेंट है, तो सेल के सिग्नलिंग में इंपॉर्टेंट है, सिग्नल ट्रांसडक्शन पाथवे में इंपॉर्टेंट है। जो हमने सेल सिग्नलिंग में पी आई पी थ्री वाली स्टोरी हमने पढ़ी, पी आई पी टू पढ़ा या I P three पढ़ा, तो ये सारी स्टोरी लिपिड की मेम्ब्रेन से होकर गुजर रही थी। तो ये इन सब चीज़ों से लेना देना है, तो कभी भी ऐसे क्वेश्चंस आएंगे तो हम उसको कर लेंगे। ठीक है, इसके बाद हमने बहुत सारी चीज़ों को देखा और हमने ये भी समझा कि एक कुछ और भी प्रोसेस होती है। अगर आप जानते थे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं जानते तो आज हमने ये भी समझा कि एपोप्टोसिस भी एक प्रक्रिया होती है जिसमें ए, जो इसी माध्यम से जो सेल्स होती हैं वो सिग्नल देती हैं। कैसे देती हैं? जो आपका निगेटिव चार्ज होना चाहिए वो आपके मन के भीतर होना चाहिए था, जैसे वो अंदर की तरफ होता है लिपिड की बायलेयर में, लेकिन जब एपोप्टोसिस कराना होता है तो उस निगेटिविटी को बाहर लाना होगा। तो जैसे ही वो बाहर आएगा, बाहर आएगा तो आपके मैक्रोफाजेस जो होंगे वो उसको कैप्चर करेंगे और उनको सेल को खत्म कर देंगे। इस पूरे प्रोसेस को करने के लिए दो तरीके थे, ठीक है। ये प्रोसेस कैसे हुआ, तो यानी कि अगर आपका एक ट्रांसलोकेटर खराब हो गया जो चीज़ों को मेंटेन कर रहा था, बैलेंस को मेंटेन कर रहा था, अगर वो ट्रांसलोकेटर खराब हो गया तब भी ये चीज़ें हो सकती हैं। और एक जो बेहतरीन एंजाइम जो इसमें काम करता है वो आपका नाम याद रखना है, स्क्रैम्बलेज होता है। ये आपका बोथ डायरेक्शन में काम करता है, नॉन स्पेसिफिकली कार्य करता है, ठीक है। तो इस ये भी इसकी एक्टिविटी जो होती है वो बढ़ जाती है जब ये कंडीशन आती है, ठीक है। और इसमें हमने एक सर ने एक चीज़ और बताया है, क्या बताया है, डाउन दियर कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। तो इस चीज़ को हम याद रखेंगे। तो ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, बहुत ही शॉर्ट में आज हमने खत्म किया है, ठीक है। तो इस तरीके से हम शॉर्ट में चीज़ें पढ़ते रहेंगे। आने वाले लेक्चर्स भी आपके लिए और थोड़े लेंदी भी हो सकते हैं। <clears throat> बाकी आशा है कि आप अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। यहाँ पे बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल हैं, ठीक है। यहाँ पे लक्ष्य डीबीटी के नाम से भी हमने स्टार्ट किया है, जहाँ पे आपको न्यूमेरिकल से रिलेटेड कुछ डीबीटी के स्पेसिफिक टॉपिक से रिलेटेड चीज़ें पढ़ाई जाएंगी, उनको देखिए। और ऐसा नहीं है कि आपने आईसीएमआर दे लिया या csirnet में दे लिया तो अब उनको नहीं समझना है। जो बच्चे जुड़े हुए हैं वो भी हफ्ते में एक दिन ज़रूर वो पुराने वीडियोस को रिकॉल करें, वहाँ पे जाके ज़रूर देखें, ताकि वो चीज़ें आपको रट जाए। उससे फ़ायदा क्या होगा कि जब क्वेश्चंस वो रिपीट होंगे ना, तो आपका दुनिया क्या करेगा कि उस क्वेश्चन में टाइम लगाएगी, लेकिन आपको क्या होगा, मान लीजिए कि उस वैसे जैसा कोई क्वेश्चंस आपको मिल गए तो आपको सोचना नहीं है, वो टाइम आपका सेव होगा, ठीक है। तो सबसे पहली बात है आपको नोट्स बनाना है, उन चीज़ों को रटना है, लिखना है, पढ़ना है, ठीक है। और बाकी जो लेक्चर्स अवेलेबल है उनको भी पढ़िए, ठीक है। और अपनी गलतियों को देखिए कि हमने कहाँ पर क्या गलतियाँ की थी, ठीक है। बाकी कोई आपकी स्पेसिफिक डिमांड है वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी जिस तरीके से हमारा चल रहा है ये बहुत ही अच्छे से आपका dbtjrf और इसके अलावा जो आपका नेक्स्ट एग्जाम csirnet जब भी कंडक्ट कराएगा, आपका बहुत सारे टॉपिक्स इस चैनल पे कवर हो चुके होंगे। तो बने रहिए, अच्छे से पढ़ाई करिए, जहाँ पे नहीं समझ में आता है बताइए। हमारे लक्ष्य जेआरएफ चैनल को ज्वाइन करिए। बाकी ये वीडियो अच्छा लगा हो, ये एफर्ट अच्छा लगा हो, आज के वीडियो से अगर आपको कुछ ज्ञान की प्राप्ति हुई हो, कुछ लगा हो कि हाँ वाकई में आज हमको समझ में आया, तो इस चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने मित्रों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you.